आपके लिए फिर से एक बार हम वीडियो लेके आए हैं। ये जो प्रश्न है यह है क्लास टेंथ का जैक बोर्ड से संबंधित है। दो हज़ार तेईस में जो जैक बोर्ड में पूछे जाएंगे उसका एक मॉडल सेट नंबर वन है। विषय है आ, सामाजिक विज्ञान। इसमें 40 प्रश्न रहेंगे। 40 प्रश्नों आ, का यह सेट है और ये जो आ, जो सेट है वह आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं ये पहला सेट। ये जो मॉडल सेट है वह झारखंड शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद रांची झारखंड अर्थात जे सी आर टी द्वारा जारी किया गया है। यहाँ ऊपर में निर्देश दिए गए हैं, उनका आप फॉलो कर सकते हैं। डेढ़ घंटे में इसको एग्जाम को देना है। कुल मिलाकर इसमें 40 अंक के प्रश्न होंगे और 40 प्रश्न। तो चलिए शुरू करते हैं। इस मॉडल सेट का पहला जो प्रश्न है वह है, राष्ट्रवाद में एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में रहने वाली जनता इनमें से किसके द्वारा जुड़ी होती है? पहला है समान संस्कृति, दूसरा है समान इतिहास, तीसरा है भाषा और लोक परंपरा और चौथा इनमें से सभी। तो इसका उत्तर होगा इनमें से सभी। दूसरा प्रश्न है, जर्मनी के एकीकरण में प्रमुख भूमिका निभाने वाले बिस्मार्क कहाँ के चांसलर थे? तो ये में ऑप्शन है Austria, B Berlin, C Prussia, D Munich. तो इसका उत्तर होगा सी प्रशा। तीसरा प्रश्न है, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किस किसान आंदोलन का नेतृत्व किया? ये में ऑप्शन है खेड़ा आंदोलन, बारदोली आंदोलन, चंपारण आंदोलन, व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन। तो इसका उत्तर होगा बारदोली आंदोलन। चौथा प्रश्न है, साइमन कमीशन भारत क्यों आया? तो यहाँ चार ऑप्शन दिए हैं, इन चारों ऑप्शनों में ये ऑप्शन सही है, भारत में संवैधानिक व्यवस्था की कार्यशैली का अध्ययन करने के लिए साइमन कमीशन भारत आया था। पांचवा प्रश्न है, प्राचीन काल में किस स्थल मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता था? तो यहाँ चार ऑप्शन है, उनमें से जो सही आंसर है वह है बी, रेशम मार्ग से। छठा प्रश्न है, गाड़ियों के उत्पादन के लिए असेंबली लाइन का प्रयोग अमेरिका में सबसे पहले किसने किया? तो यहाँ इन चार ऑप्शनों में डी ऑप्शन सही है, हेनरी फोर्ड ने सबसे पहली बार प्रयोग किया था। सातवां प्रश्न है, डॉन ऑफ द सेंचुरी नामक चित्र में किसका महिमा मंडन किया गया है? यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से सी ऑप्शन सही है, औद्योगिकरण का महिमा मंडन किया गया है। स्पिनिंग जेनी मशीन ने किस प्रक्रिया में वृद्धि की? यहाँ चार ऑप्शन दिए हैं, इनमें से ये ऑप्शन सही है, कताई में वृद्धि की। नौवां प्रश्न है, भारत में पहला प्रिंटिंग प्रेस किसके द्वारा लगाया गया था? तो यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें बी ऑप्शन सही है, पुर्तगालियों द्वारा लगाया गया था। दसवां प्रश्न है, गैली क्या है? यहाँ भी चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो गैली एक प्रकार का धातुई फ्रेम है। ग्यारहवां प्रश्न है, यदि सरकार के विभिन्न अंगों विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका के बीच सत्ता का बंटवारा रहता है तो उसे सत्ता का वितरण किस प्रकार के कहा जाता है? तो यहाँ चार ऑप्शन है, तो इसमें ऑप्शन ये सही होगा, क्षैतिज वितरण कहा जाता है। बारहवां प्रश्न है, भारतीय संघ में इस समय हैं यानी कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं? यहाँ भी चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इनमें से बी ऑप्शन सही है, अट्ठाईस राज्य और आठ संघीय क्षेत्र अर्थात केंद्र शासित प्रदेश हैं। तेरह नंबर प्रश्न है, मैक्सिको ओलंपिक की कहानी किस आंदोलन से संबंधित है? तो यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से सी सही है, नागरिक अधिकार आंदोलन। चौदहवां प्रश्न है, संविधान की किस अनुच्छेद द्वारा अस्पृश्यता को समाप्त कर दिया गया है? तो यहाँ भी चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें डी ऑप्शन सही है, अनुच्छेद सत्रह द्वारा। पंद्रह नंबर प्रश्न है, बामसेफ निम्न में से किसका संगठन है? यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो बी नंबर ऑप्शन सरकारी कर्मचारियों का। तो बामसेफ किसका है? सरकारी कर्मचारियों का संगठन है। सोलह नंबर प्रश्न, भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता कौन देता है? तो यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से डी जो ऑप्शन है, चुनाव आयोग भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता देता है। सत्रह नंबर प्रश्न, लोकतांत्रिक सरकारें होती हैं। यहाँ चार ऑप्शन दिया गया है, उनमें से चारों ऑप्शन सही है, इस प्रकार से ऑप्शन डी उपरोक्त सभी सही होगा। अठारह नंबर प्रश्न है, लोगों को राजनीतिक सुधार लागू करने में और सशक्त बनाने वाला कौन सा अधिनियम श्रेष्ठतम है? तो यहाँ भी चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से पहला जो ऑप्शन है सूचना का अधिकार, ये ऑप्शन सही होगा। प्रश्न संख्या उन्नीस, निम्न में से किस राजनीतिक संस्था में महिलाओं के लिए सीटें आरक्षित है? यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला लोकसभा और विधानसभा, ये दोनों में महिलाओं के लिए कोई भी आरक्षित सीटें नहीं है, जबकि सी ऑप्शन पंचायती राज, इसमें महिलाओं के लिए तैंतीस परसेंट सीटें आरक्षित की गई हैं, तो सी ऑप्शन सही होगा। बीस नंबर प्रश्न है, नर्मदा बचाओ आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? यहाँ भी चार ऑप्शन दिए गए हैं। ये नर्मदा नदी पर विस्थापन जनित अन्य समस्याओं से संबंधित था, जिसमें मेधा पाटेकर ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, तो आंसर इसका बी होगा, मेधा पाटेकर। इक्कीस से लेकर के तीस प्रश्न तक भूगोल विषय से शुरू होते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं भूगोल विषय का। इक्कीसवां नंबर प्रश्न है, समाप्यता के आधार पर संसाधन कितने प्रकार के होते हैं? यहाँ भी चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ये जो ऑप्शन दो है वह उत्तर सही होगा, क्योंकि समाप्यता के आधार पर दो प्रकार के संसाधन होते हैं, नवीकरणीय योग और अनवीकरणीय योग। आते हैं बाईसवां नंबर प्रश्न, किस राज्य की काली मृदा मुख्य रूप से नहीं पाई जाती है? तो यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से वैसे एक ऐसा राज्य है जहाँ पर काली मिट्टी नहीं पाई जाती है, तो महाराष्ट्र, गुजरात और मध्य प्रदेश में काली मिट्टी पाई जाती है, जबकि डी ऑप्शन जो राजस्थान है वहाँ काली मिट्टी नहीं पाई जाती है, तो ऑप्शन डी काली राजस्थान उत्तर होगा। नंबर तेईस, भारत में जैव विविधता को कम करने वाले कारक कौन है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, वन्य जीव के आवास का विनाश, वन्य जीवों को मारना या शिकार करना, पर्यावरणीय प्रदूषण एवं दावानल, उपरोक्त सभी। तो ये तीनों कारण हैं जो जैव विविधता को प्रभावित करते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी होगा। प्रश्न संख्या चौबीस, बहुउद्देशीय परियोजनाओं का कौन सा लाभ है? तो यहाँ भी चार ऑप्शन दिए गए हैं, बाढ़ पर नियंत्रण, सिंचाई की सुविधा, जल विद्युत उत्पादन, उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त जो तीन ऑप्शन दिए गए हैं वो तीनों सही है, इसका मतलब इसका उत्तर भी होगा डी उपरोक्त सभी। चलिए आगे बढ़ते हैं, पच्चीस नंबर प्रश्न पर आ गए हैं। चाय, कॉफी, रबर, गन्ना, केला आदि किस तरह की फसलें हैं? आ, तो ये यहाँ पर चार ऑप्शन दिया गया है। तो चाय, कॉफ़ी, रबर, गन्ना ये एक प्रकार की रोपण फसलें हैं, इसको लगाई जाती है बड़े पैमाने पर, तो ऑप्शन सी रोपण फसलें। छब्बीस नंबर प्रश्न है, भारत में धान की खेती मुख्य रूप से किस फसल ऋतु में की जाती है? तो यहाँ ऋतु के अनुसार से फसल का प्रकार बनाया गया है। एक है खरीफ जो वर्षा ऋतु में होती है, रबी है वो ठंडे समय में होता है, जायद फसलें जो हैं वो गर्मी के सीजन में होता है। तो धान ये वर्षा ऋतु की फसल है, अर्थात ऑप्शन ये सही होगा खरीफ। प्रश्न संख्या सत्ताईस, निम्नांकित कोयले की खानों में से कौन झारखंड राज्य में है? तो यहाँ चार ऑप्शन दिया गया है। ये तलचर ये उड़ीसा में है, बोकारो ये झारखंड में स्थित है, और सी सिंगरेनी ये आंध्र प्रदेश में है, और डी रानीगंज ये पश्चिम बंगाल में है। तो ऑप्शन बी बोकारो। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन एक आधारभूत उद्योग है? आधारभूत का अर्थ होता है जो अन्य उद्योगों के लिए कच्चा माल उत्पन्न करे। तो यहाँ चार ऑप्शन में से लौह इस्पात उद्योग है, उसे आधारभूत उद्योग कहा जाता है। तो ऑप्शन बी लौह इस्पात उद्योग। उनतीस नंबर प्रश्न है, कारखानों द्वारा निष्कासित एक लीटर अपशिष्ट से लगभग कितना गुना जल दूषित होता है? तो यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से सी जो ऑप्शन है आठ गुना जल है वो दूषित होता है। प्रश्न संख्या तीस पर हम आ गए हैं, निम्नांकित में से सड़क परिवहन के बारे में कौन सा कथन असत्य है? यहाँ गलत निकालना है, इसका मतलब बाकी तीन जो ऑप्शन है वो सही होंगे, एक ऑप्शन है वो सड़क परिवहन की गलत व्याख्या करता है। तो इनमें से डी ऑप्शन वह है गलत असत्य है, रेलवे की अपेक्षा लागत बहुत है। हम यहाँ देखेंगे कि रेलवे की अपेक्षा लागत बहुत ही कम आती है सड़क परिवहन में, तो आंसर डी। इकतीस से चालीस के बीच अर्थशास्त्र विषय से प्रश्नों को देखेंगे जो आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इकतीस नंबर प्रश्न है, मानव विकास रिपोर्ट देशों की तुलना किस आधार पर करती है? इसमें चार ऑप्शन भी दिए हुए हैं, स्वास्थ्य, शिक्षा, प्रति व्यक्ति आय। तो इसका जो उत्तर होगा वो उपरोक्त सभी होगा, यानी डी। बत्तीस नंबर प्रश्न है, इनमें से कौन भावी पीढ़ी के कल्याण को परिभाषित करता है? यहाँ भी चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तो इसमें सी जो ऑप्शन है धारणीय विकास, ये जो ऑप्शन है वो इस प्रश्न का उत्तर होगा। अब आते हैं तैंतीस नंबर प्रश्न पर। प्रश्न है, सलमा एक सरकारी अस्पताल में नर्स का कार्य करती है। सलमा किस क्षेत्र की गतिविधि में संलग्न है? प्राथमिक, द्वितीय, असंगठित, असंगठित। तो यहाँ पर इन चारों ऑप्शनों में डी ऑप्शन सही है, संगठित क्षेत्र में कार्य करती है। चौंतीस नंबर प्रश्न है, सेवा क्षेत्र में इनमें से किस तरह की गतिविधियाँ शामिल है? तो इस यहाँ भी चार ऑप्शन दिया गया है, तो इनमें से सी जो ऑप्शन है, परिवहन, संचार और बैंकिंग, ये जो गतिविधि है यह सेवा क्षेत्र से संबंधित है। पैंतीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन वस्तु विनिमय का उदाहरण है? यहाँ पर चार ऑप्शन आप देख सकते हैं। इनमें से चारों में जो ये ऑप्शन है, गाय के बदले पांच बकरी का सौदा, तो ये उसका उत्तर सही होगा, क्योंकि वस्तु विनिमय का अर्थ होता है एक वस्तु से दूसरे वस्तु की खरीद बिक्री करना, तो ऑप्शन ये सही है। थर्टी सिक्स नंबर जो प्रश्न है, व्यापारिक बैंक के क्या कार्य हैं? तो साख निर्माण, ऋण देना, जमा स्वीकार करना, इनमें से सभी। तो हम लोग यहाँ देखते हैं ये स, जो सभी ऑप्शन है इनमें से सभी, यानी डी ऑप्शन इसका सही होगा। सैंतीस नंबर प्रश्न है, बहुराष्ट्रीय कंपनियों का खाली स्थान देशों में उत्पादन पर नियंत्रण होता है। तो ऑप्शन ये है केवल एक, एक, एक से अधिक, किसी भी देश में नहीं। तो जो बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं वो कई देशों में अपना क्रियाकलाप करती है, तो ऑप्शन नंबर सी एक से अधिक आंसर होगा। और थर्टी एट प्रश्न है, फोर्ड मोटर किस देश की कंपनी है? भारत, जापान, अमेरिका, चीन। तो ऑप्शन सी अमेरिका, अमेरिका की कंपनी है फोर्ड मोटर। थर्टी नाइन प्रश्न है, हॉलमार्क किस प्रकार की वस्तुओं की गुणवत्ता का प्रमाणक चिन्ह है? खाद्य तेल, हेलमेट, आभूषण, कपड़ा। तो आप देखेंगे कि जो आभूषण गहने जो पहनते हैं उसमें एक मार्का दिया जाता है जिसका नाम है हॉलमार्क। तो यहाँ ऑप्शन सी हो जाएगा हॉलमार्क, ये आभूषण। तो आखिरी प्रश्न की ओर हम आ चले हैं, नंबर है चालीस, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो यहाँ है पंद्रह अगस्त, चौबीस दिसंबर, छब्बीस जनवरी, पाँच जून। तो पंद्रह अगस्त को स्वतंत्रता दिवस है, छब्बीस जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाते हैं, पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाते हैं। तो इसका ऑप्शन बी हो जाएगा चौबीस दिसंबर। चौबीस दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है।
इस तरह अभी आपने जैक बोर्ड से संबंधित माडल सेट 1 देखा जो आब्जेक्टिव क्वेश्चन पर आधारित था। ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि ये प्रश्न अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर भी कीजिएगा।
और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए, साथ ही दाएं तरफ की जो घंटी है उसे भी दबा दीजिए, ताकि जैसे ही वीडियो हमारा पोस्ट होगा सबसे पहले आपके मोबाइल पर इसकी सूचना चली जाएगी।
इसी तरह की और भी जानकारी के लिए, जैक बोर्ड के लिए और इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए, ज्योग्राफी के लिए तथा जैक बोर्ड से संबंधित पीडीएफ फाइल डाउनलोड करने के लिए गूगल पर सर्च कीजिए वेबसाइट www.gyantarang.com और ढेरों जानकारी प्राप्त कीजिए। तो जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ आपके लिए, ताकि आपका जैक बोर्ड या अन्य भी जानकारी आपके आ, लिए कारगर होगा। तो हमारे चैनल पर बने रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।